यूरोपियनों और ऑस्ट्रेलियंस के बीच में, मूल निवासियों के बीच में, जो जेम्स कुक की घटना के बाद कुछ ज़्यादा ही हो गई थी, तो इसमें बाद में समय के साथ कुछ परिवर्तन आता है। ऐसे ही जैसे कि अमेरिका में परिवर्तन आया जब एक रिपोर्ट छपी जिसमें मूल निवासियों की मानसिक, शारीरिक, शैक्षिक स्थिति का जिक्र किया गया 1928 में। यहाँ पर भी, ऑस्ट्रेलिया में भी उस परिवर्तन का असर दिखाई दिया। 1968 में एक मानव शास्त्री जो यहाँ के थे, एक मानव शास्त्री डब्ल्यू एच स्टैनर, इन्होंने एक रिपोर्ट प्रकाशित की या एक, एक व्याख्यान दिया। एक मानव शास्त्री डब्ल्यू ई एच स्टैनर उन्नीस सौ अड़सठ, इन्होंने एक व्याख्यान दिया। व्याख्यान का जो शीर्षक था, the great Australian silence, the great Australian silence. Hindi में यदि इसका अनुवाद करें तो होगा महान ऑस्ट्रेलियाई चुप्पी। ये इसका शीर्षक था। इस व्याख्यान में मिस्टर स्टैनर ने इतिहासकारों के द्वारा मूल निवासियों के इतिहास के बारे में चुप्पी का जिक्र किया है। उनका मानना था कि जो इतिहास है वो पूरा अप्रवासी यूरोपियनों के आने की कहानी है, उनके विकास की कहानी है, और इसमें कहीं वहाँ के मूल निवासियों के शोषण का जिक्र नहीं है। इसीलिए उन्होंने उसका नाम दिया था चुप्पी। परिणाम क्या हुआ कि 1970 आते आते मात्र दो तीन साल में उत्तरी अमेरिका की तरह यहाँ भी मूल निवासियों को एक नए रूप में समझने की चाहत शुरू हुई, जैसे अमेरिका में शुरू हुई। अमेरिका में 1950-60 के दशक में मैंने आपको बताया था कि कैसे वहाँ के मूल निवासियों को अपने बारे में अपना इतिहास लिखने के लिए प्रेरित किया गया, उन्हें स्वतंत्रता दी गई, उन्हें मौके दिए गए और उनके इतिहास को बखूबी संजोए रखने के लिए संग्रहालय बनाए गए। यही बात ऑस्ट्रेलिया में यहाँ हुई जब 1970 आते आते मानव शास्त्रियों के प्रयास से मूल निवासियों के इतिहास को समझने की चाहत जागने लगी। एक जिज्ञासा के रूप में नहीं बल्कि अलग संस्कृति वाले देश के रूप में समझने की कोशिश शुरू हुई। जिज्ञासा नहीं, कौतूहल नहीं।
समझ, एक अलग संस्कृति। ऑस्ट्रेलिया की एक अलग संस्कृति है। वहाँ के मूल निवासियों की संस्कृति को समझने की चाहत प्रारंभ हुई और उनके पास उनके अपनी कथाएँ थीं, उनके अपने कपड़े थे, उनकी अपनी साजी चित्रकारी थी, हस्तशिल्प था, उसका कौशल था और इस सब का बड़ा विशाल भंडार था। आखिर क्यों ना हो, चालीस हजार वर्ष पुरानी जो प्रजाति जो सतत रूप से वहाँ रह रही थी, उसकी अपनी परंपराएँ तो होंगी, उसकी अपनी संस्कृति तो होगी, उसका अपना कौशल तो होगा। समय के साथ देखा गया कि ये जो इतना लंबा जो इनका इतिहास है, इतिहास का जो भंडार है, वह सराहना योग्य है, वह आदर योग्य है और अभिलेखन के योग्य है। यानी बहुत सी कुछ, बहुत कुछ चीज़ें सीखी जा सकती हैं यहाँ के मूल निवासियों के अध्ययन से। इन सब की जो घटनाएँ थीं उसमें एक ज़रूरी सवाल था और वो ज़रूरी सवाल को आगे चलकर एक व्यक्ति जिसका नाम हेनरी रेनॉल्ड था, हेनरी रेनॉल्ड ने अपनी पुस्तक में, जिसका शीर्षक था वाई वेरंट वी टोल्ड, हमें बताया क्यों नहीं गया, why weren't we told, why we were not told, हमें क्यों नहीं बताया गया, ऐसी पुस्तक लिखकर उसने कुछ सवाल उठाया। लेखक का नाम हेनरी रेनॉल्ड। और इस पुस्तक में रेनॉल्ड ने ऑस्ट्रेलियाई इतिहास के लेखन पर बड़ा कटाक्ष किया, बड़ा व्यंग्य किया। ऑस्ट्रेलियाई लेखन के इतिहास के लेखन का जो ढर्रा था उसकी बड़ी कटु आलोचना की, जिसमें कैप्टन जेम्स कुक की खोज से हो रही घटना को लेकर ऑस्ट्रेलिया के इतिहास की शुरुआत मानी जाती है। यानी तब तक 1970 के आसपास तक ऑस्ट्रेलिया का इतिहास मानो कैप्टन कुक की घटना के बाद प्रारंभ होता, उसके पहले नहीं। ये बात रेनॉल्ड को आपत्तिजनक थी और उसने ये सवाल उठाया कि हमें क्यों नहीं बताया गया, और वो स्वयं फिर इसका जिक्र इतिहास बताता है। उसके बाद से मूल निवासियों की संस्कृति का अध्ययन करने के लिए विश्वविद्यालय की स्थापना होती है। कला दीर्घाओं में विदेशी दीर्घाएं भी, I mean कला दीर्घाओं में देशी दीर्घाएं भी शामिल की जाती हैं, जैसा घटनाक्रम अमेरिका में होता है। और देशी संस्कृति को समझने वाले कल्पनाशील तरीके से आ, कमरों को सजावट करते हैं, संग्रहालयों में वस्तुओं को जमाते हैं, संग्रहालयों में इनके सामानों के लिए, मूल निवासियों के सामानों के लिए जगह निकाली गई और मूल निवासियों ने फिर अपना जीवन स्वयं लिखना प्रारंभ किया। ये एक बड़ा अद्भुत प्रयास था, क्योंकि और प्रयास सफल इसलिए हो रहा था क्योंकि उसमें सरकार का भी वरद हस्त था। लोगों का लोगों का, लोगों में चाहत थी कि आखिर ऑस्ट्रेलिया के मूल निवासियों का जीवन पूर्व में कैसा था, कौन थे ये लोग। ये प्रयास समय रहते शुरू हो गया। अगर मूल निवासियों की तरफ समय रहते ध्यान नहीं दिया जाता तो संस्कृति का काफ़ी कुछ हिस्सा समाप्त हो चुका था। लेकिन 1974 से उन्नीस सौ छियानवे बहुसंस्कृतिवाद ऑस्ट्रेलिया की नीति रही। क्या रही? बहुसंस्कृतिवाद, मल्टी प्लूरलिज्म, 1974 से उन्नीस सौ छियानवे, जिसने मूल निवासियों की संस्कृति को यूरोप और एशिया के अप्रवासियों की संस्कृति के बराबर माना, इन संस्कृतियों को बराबर सम्मान दिया, बराबर आदर दिया। बहुसंस्कृतिवाद के तहत यूरोपियनों की संस्कृति जो यहाँ के बस गए थे, एशियाइयों की संस्कृति जो यहाँ के बस गए थे, उनके समान ही मूल निवासियों की संस्कृति को सम्मान दिया जाने लगा। ये एक बहुत बड़ा सार्थक प्रयास था। इसमें थोड़ा और विलंब होता तो संभावना थी कि मूल निवासियों का जो थोड़ा बहुत जो भंडार था इतिहास का, वो भी शायद विस्मृत हो जाता और फिर वाई we were told का उत्तर ही हमें नहीं मिल पाता। इस घटनाक्रम में अगला बिंदु है टेरा न्यूलियस की समस्या। टेरा न्यूलियस की समस्या ये क्या है? 1970 में संयुक्त राष्ट्र संघ और जो दूसरी जो अंतर्राष्ट्रीय एजेंसियां हैं, उन्होंने इस दशक में 1970 के दशक में मानवाधिकार जैसे शब्दों का उपयोग प्रारंभ किया। ये शब्द ज़्यादा सुनाई पड़ने लगा, मानवाधिकार, ह्यूमन राइट्स। ऑस्ट्रेलिया की जो जनता है उसको ये एहसास हुआ कि संयुक्त राष्ट्र अमेरिका, कनाडा और न्यूजीलैंड के बीच जो भूमि अधिग्रहण वाला जो मामला है, इसके विपरीत ऑस्ट्रेलिया में यूरोपियनों द्वारा किए गए भूमि अधिग्रहण को औपचारिक बनाने के लिए कोई समझौता नहीं हुआ था। देखिए, अमेरिका के घटनाक्रम और ऑस्ट्रेलिया के घटनाक्रम में परिवर्तन क्या है। हमने कई परिवर्तन ऑलरेडी समझ लिए कि अमेरिका के मूल निवासियों के विकास के घटनाक्रम में और ऑस्ट्रेलिया के मूल निवासियों के विकास के घटनाक्रम में क्या अंतर था।
यहाँ पर एक उदाहरण ये और है कि जैसे जैसे मानवाधिकार शब्द ज़्यादा सुनाई पड़ता है समाज में, विश्व मंच पर, तो ऑस्ट्रेलिया जनता को एहसास होता है कि जो यूरोपियन आए थे या जो एशियाई आए थे, उन्होंने ज़मीन के मामले में हमारे साथ कोई लिखित समझौता नहीं किया, कोई औपचारिक संधि नहीं की, कोई भूमि अधिग्रहण की कार्रवाई पूरी नहीं की, कोई समझौता पत्र तैयार नहीं किया। और सरकार जो है वो हमेशा से ऑस्ट्रेलिया की ज़मीन को टेरा न्यूक्लियस कहती है। इसका मतलब है जो किसी का नहीं है। टेरा न्यूक्लियस का अर्थ है जो किसी का नहीं है। ये बात नागवार गुजरी। टेरा का अर्थ होता है ज़मीन, T E double R A. अंग्रेजी में जहाँ भी टेरा शब्द आए तो मान लीजिए कि उस शब्द का संबंध भूमि से है, ज़मीन से है। तो ये टेरा न्यूलियस का अर्थ बड़ा स्पष्ट है, जो ऐसी ज़मीन जो किसी की नहीं है। और सरकार इस नाम से संबोधन करती थी। सरकार हमेशा से ऑस्ट्रेलिया की ज़मीन को टेरा न्यूक्लियस कहती आई थी। इसके अलावा वहाँ वो अपने आदिवासी रिश्तेदारों से छीनी गई ज़मीन को बच्चों का एक लंबा और यंत्रणा, यंत्रणापूर्ण तरीके का व्यवहार होता था। वहाँ अपने आदिवासी रिश्तेदारों से ज़बरदस्ती छीने गए मिश्रित रक्त वाले, यानी मूल निवासी धन यूरोपियन, इन बच्चों का एक लंबा और यंत्रणापूर्ण इतिहास भी था। Mixed children born of European and native parents, यूरोपीय और मूल, इनसे जो बच्चे पैदा हुए हैं उनकी भी एक अलग समस्या थी, उनका एक अलग इतिहास था, उनकी एक अलग समस्या थी। इन सवालों पर आंदोलन हुए, इन सवालों पर जो आंदोलन हुए उनकी फिर जांच शुरू हुई और दो महत्वपूर्ण निर्णय लिए गए, टेरा न्यूलियस और mix children born of mix families. इनके विरोध में जो आंदोलन हुआ, इनकी समस्याओं को लेकर, विरोध में तो नहीं बल्कि इनकी समस्याओं को लेकर जो आंदोलन हुआ, तो उसके दो महत्वपूर्ण निर्णय आए। पहला, मान्यता, इस बात को मान्यता देना कि मूल निवासियों का जमीन के साथ जो कि उनके लिए पवित्र है। क्या मान्यता देना? कि इस बात को मान्यता देना कि मूल निवासियों का जमीन के साथ संबंध जो है वो बड़ा पवित्र है, यानी उनका संबंध है।
मजबूत ऐतिहासिक लगाव है और इसका सम्मान हो, अर्थात सम्मान हो, अर्थात पूर्व में जो एक पक्षीय जो जमीन ले ली गई है उस पर पुनः विचार किया जाए। तो ये बात बड़ी स्पष्ट है कि जमीन का मूल निवासियों से जो निकट का संबंध रहा है, जहां वो गत चालीस हजार वर्षों से रह रहे हैं, उस संबंध का सम्मान किया जाए। दूसरा जो इसमें निष्कर्ष निकाला गया कि पिछली गलतियों को धोया तो नहीं जा सकता, लेकिन गोरों और रंग बिरंगे लोगों को अलग-अलग रखने की जो कोशिश हो रही है वो अन्याय है। दूसरी, दूसरा जो निर्णय था वह उन बच्चों से संबंधित था जो मिश्रित थे, जो दो रेस के थे, मिक्स थे, गोरे बच्चे और रंग बिरंगे बच्चे, ऐसा उनको कहा गया। इनको अलग-अलग रखने की जो कोशिश की जा रही है वह गलत है, वह उनके साथ अन्याय है। उसके लिए सार्वजनिक रूप से माफ़ी मांगी जानी चाहिए, ऐसा इसमें निष्कर्ष निकाला गया इन आंदोलनों की जांच के परिणाम स्वरूप। और इस परिणाम का जो जिक्र आता है उसमें यह बात स्पष्ट है कि माफ़ी सार्वजनिक हो। सार्वजनिक माफ़ी नामे के इस प्रक्रिया में क्या-क्या कदम उठाया ऑस्ट्रेलियन सरकार ने, थोड़ा एक नज़र उस पर डालें। पहला, 1974 में गोरे ऑस्ट्रेलियाई ये नीति खत्म कर दी गई। गोरे ऑस्ट्रेलियाई नीति खत्म कर दी गई और एशियाई अप्रवासियों को भी अब प्रवेश की इजाज़त मिल गई। दूसरा, उन्नीस सौ बानवे में ऑस्ट्रेलियाई हाई कोर्ट में टेरा न्यूक्लियस की कानूनी अवैधता की घोषणा की गई। कानूनी अवैधता यानी कानूनी रूप से ये शब्द का उपयोग अवैध है, गलत है। और 1770 ईस्वी के पहले की जो ज़मीन है उस पर जो दावे हैं वहाँ के मूल निवासियों के, वह मान्य हैं, वे मान्य हैं। तो इस प्रकार माफीनामा और मूल निवासियों के साथ उनके ज़मीन के पुराने संबंधों को स्वीकार करते हुए, पुरानी गलतियों को सुधार पर माफ़ी मांगते हुए कुछ सुधार करना, ये एक बहुत बड़ा परिवर्तन इस काल में, इस दशक में हम देखते हैं। ऑस्ट्रेलिया में बदलाव की लहर की श्रृंखला में दो परिवर्तन और।
यानी अभी तक हमने दो परिवर्तन समझे, अब तीसरा परिवर्तन जो हुआ उन्नीस सौ पंचानबे में। उन्नीस सौ पंचानवे में जो टॉरस स्ट्रेट आइलैंडर्स, उनके जो बच्चे थे और वहाँ जो आदिवासी बच्चे थे, इनके बीच में जो अंतर किया जाने लगा, उसे समाप्त किया गया। और एक जाँच समिति, राष्ट्रीय जाँच समिति बैठाई गई, इन लोगों के साथ जो दुर्व्यवहार हो रहा था, इन लोगों के साथ जो भेदभाव हो रहा था, उसके अध्ययन के लिए। और अंतिम, आपके इस कोर्स के अनुसार जो अंतिम बदलाव था, वह बहुत महत्वपूर्ण है। 1820 से लेकर 1970 यानी लगभग डेढ़ सौ वर्ष के काल में ऑस्ट्रेलिया में जो बच्चों के साथ दुर्व्यवहार, गलत व्यवहार वो सब किया गया, उसके लिए एक राष्ट्रीय माफ़ी दिवस घोषित किया गया। और 26 मई को राष्ट्रीय माफ़ी याचना दिवस उस वर्ष से एक वार्षिक कार्यक्रम के रूप में किया जाने लगा। इसके पीछे उद्देश्य था कि जो अपराध हो चुके हैं, पूर्व में किए जा चुके हैं, अब उन अपराधों से जुड़े हुए अपराधियों को सजा देना संभव नहीं। दूसरा, अब इतिहास बदला नहीं जा सकता, ये समझ थी, लेकिन कम से कम उसमें सुधार तो लाया जा सकता है। तो बदलाव की जो लहर है ऑस्ट्रेलिया में जो चली 1970 के आसपास से, उसका परिणाम ये भी था कि माफ़ी नामे के रूप में माफ़ी याचना दिवस भी एक तरीके से 26 मई प्रतिवर्ष घोषित किया गया। इस प्रकार हम अमेरिका और ऑस्ट्रेलिया दोनों में मूल निवासियों के विस्थापन का एक तरीके से अध्ययन पूरा करते हैं। अमेरिका के मूल निवासियों के विस्थापन का इतिहास समझने के बाद मैंने संक्षिप्त में उसके बारे में एक तरीके से पुनः बताया था। यही प्रक्रिया अब हम ऑस्ट्रेलिया के संबंध में दोहराएँगे। तो ऑस्ट्रेलिया के प्रारंभिक इतिहास एवं मूल निवासी, प्रारंभिक मानव एबोरिजिन्स चालीस हजार वर्ष पूर्व, और मूल स्थान इनका कौन सा था? वहीं जो एक सेतु है, एक जुड़ी हुई जमीन जिसे न्यू गिनी के नाम से कहते हैं।
18वीं सदी के आसपास इनके समुदायों की संख्या लगभग साढ़े तीन सौ, सात सौ थी और आज भी करीब 200 भाषाएँ बोली जाती हैं। इन्हें एबॉरिजिन्स कहा जाता है। लेकिन एक बहुत विशाल संख्या उत्तरी ऑस्ट्रेलिया में है, जिसे टॉरेस स्ट्रेट टापूवासी, टॉरेस स्ट्रेट आइलैंडर्स कहते हैं। विशाल होते हुए भी इनकी संख्या ये एबॉरिजिन की श्रेणी में नहीं आते, क्योंकि ऐसा माना जाता है कि ये लोग शायद बाहर से आए थे, ये वहाँ के मूल निवासी नहीं हैं, इनकी नस्ल भी अलग है। ऑस्ट्रेलिया की जो आबादी है उसका फैलाव बहुत छितरा हुआ केवल समुद्री किनारों पर है। इस पृष्ठभूमि के बाद कैप्टन कुक का जिक्र आता है और कैप्टन कुक का वहाँ के निवासियों के साथ दोस्ताना संबंध और बाद में उसकी हत्या और उसके हत्या के परिणाम स्वरूप ब्रिटिश लोगों का बदलता नज़रिया एक लैंडमार्क डेवलपमेंट के रूप में है। ऑस्ट्रेलिया जो जगह है वहाँ पर जो यूरोपियन आए, अधिकांश यूरोपियन प्रवासी कौन थे? ब्रिटिश निर्वासित कैदी। ये एक बहुत महत्वपूर्ण अंतर है अमेरिका के अप्रवासियों और ऑस्ट्रेलिया के अप्रवासियों के बीच में। यहाँ पे वो अपराधी के रूप में आए थे और इसीलिए अपराधी के रूप में आए थे तो अपराध का काल पूरा करने के बाद ब्रिटिश सरकार ने उनको वहीं रहने की स्वतंत्रता दे दी थी, स्वतंत्र जीवन यापन करने की स्वतंत्रता दे दी थी, जिसके कुछ दूसरे परिणाम हुए। 1606 में सबसे पहले डच लोगों ने देखा ऑस्ट्रेलिया को। 1642 में तस्मान नाम के व्यक्ति ने सबसे पहले वहाँ कदम रखा और इसलिए उस क्षेत्र का नाम तस्मानिया रखा गया। 1770 में जेम्स कुक बॉटनी खाड़ी पहुँचता है और वहाँ उस क्षेत्र को न्यू साउथ वेल्स का नाम देता है और 1788 में दंडितों की बस्ती बनाई जाती है और उस बस्ती के तहत सिडनी की स्थापना होती है। सिडनी शहर जो आज विश्व के सबसे बड़े शहरों में, सबसे आधुनिक शहरों में गिना जाता है, उसकी स्थापना ब्रिटेन से भेजे गए दंडित कैदियों से होती है। अब जब यूरोपियन वहाँ आते हैं तो अगला चरण क्या होता है? विस्थापन। वहाँ के मूल निवासियों का विस्थापन, जो चालीस हजार वर्ष या उससे पूर्व से वहाँ रह रहे थे। और इस विस्थापन की प्रक्रिया में हम बड़े-बड़े कृषि फार्म तो नहीं, लेकिन भेड़ों के फार्म, खाने और खदानों आदि का ज़िक्र पढ़ते हैं। गेहूँ की खेती बड़े विस्तृत मात्रा में होती है और साथ ही अंगूरों का बाग। अंगूर के बाग फल के लिए तो महत्वपूर्ण है ही, साथ ही मदिरा के रूप में इसका बहुत उपयोग होता है। उसके लिए बहुत मदिरा के उत्पादन में इसकी बहुत ज़रूरत पड़ती है। वहाँ के जो मूल निवासी थे, उनका उपयोग इन खेतों में और श्रमिक के रूप में इनका उपयोग शुरू होता है, इनके श्रम का उपयोग शुरू होता है और वहीं से फिर गैर और गोरों को बाहर रखने की नीति शुरू होती है। गैर गोरों को बाहर रखने की नीति शुरू होती है। ऑस्ट्रेलिया के विकास की बात करें तो 1850 में ऑस्ट्रेलियाई बस्तियों को स्वशासन का अधिकार मिलता है 1850 में कॉलोनीज को। अठारह में चीनी कुली कुली लोग पहली बार आते हैं और 1855 में इन्हें रोका जाता है, जिसकी पृष्ठभूमि मैं विस्तार से बता चुका हूँ। ये वही काल है जब गोल्ड रश की बात की गई थी। अठारह से अठारह सौ इकसठ अठारह से 1961 तक का गोल्ड रश का काल और उन्नीस सौ, अठारह सौ इकसठ, उन्नीस सौ एक में छह राज्यों को लेकर ऑस्ट्रेलियाई संघ का निर्माण होता है। जैसे वहाँ तेरह उपनिवेशों को लेकर अमेरिका में निर्माण होता है, ऐसे 1901 में ऑस्ट्रेलियाई संघ का निर्माण छह राज्यों को लेकर होता है। 1911 में कैनबरा राजधानी बनाई जाती है और कैनबरा जो शब्द है वो वहाँ की स्थानीय भाषा से लिया गया है। 1948 से 75 के बीच करीब 20 लाख यूरोपीय लोग ऑस्ट्रेलिया में आके बसते हैं, गोरे लोग आके बसते हैं 1948 से 1975 के काल में। और इस प्रकार इस आवाजाही, इस आपाधापी के काल में एक तरीके से बदलाव की लहर भी प्रारंभ होती है, वैसे ही जैसे अमेरिका में थी। उन्नीस सौ अड़सठ में मानव शास्त्री स्टैनर और उनका प्रसिद्ध ग्रंथ जिसका नाम मैंने बताया था द ग्रेट ऑस्ट्रेलियन साइलेंस, जहाँ साइलेंस का अर्थ है चुप्पी, जिसमें मूल निवासियों की समस्याओं को सामने रखा गया और परिणाम क्या हुआ, मूल निवासियों के प्रति सरकार का, वहाँ के लोगों का नज़रिया थोड़ा बदलता है, थोड़ा पॉजिटिव होता है, थोड़ा सहानुभूतिपूर्वक होता है।
और यहीं से ऑस्ट्रेलियाई इतिहास लेखन में भी परिवर्तन आता है, जिसमें मूल निवासियों को केंद्र बिंदु मानते हुए अब इतिहास लिखा जाने लगा है। हेनरी रेनॉल्ड, उसने जो एक पुस्तक लिखी why we were not told why we weren't we told हमें क्यों नहीं बताया गया? इस पुस्तक ने वहाँ पे एक तरीके से भूचाल मचा दिया और नए तरीके से इतिहास का अध्ययन शुरू हुआ। विश्वविद्यालयों में, कला दीर्घाओं में, संग्रहालयों में मूल निवासियों के संकलन को स्थान दिया जाने लगा। ऐसे ऐसे विश्वविद्यालयों की, संग्रहालयों की स्थापना हुई जहाँ मूल निवासियों के के जो साजो सामान थे उनको वहाँ रखा जाने लगा अध्ययन की दृष्टि से। इसके साथ ही ऑस्ट्रेलिया की जो खुद की सरकारी नीति है उसमें बदलाव आता है और मूल निवासियों और उनकी संस्कृति का सम्मान करने की एक तरीके से पैरवी की गई है, क्योंकि वहाँ जो बहु संस्कृतिवाद को बढ़ावा दिया जाता है। एक ओर एशियाई संस्कृति थी, दूसरी ओर यूरोपियन संस्कृति, तीसरी ये मूल निवासियों की अपनी संस्कृति थी जो दबी हुई थी। अब इस कानून के तहत ये प्रावधान किया गया कि इनकी संस्कृति को भी समुचित स्थान दिया जाए और उतना ही सम्मान दिया जाए जितना कि अन्य संस्कृतियों को। ये एक बहुत बड़ा राजनीति में परिवर्तन होता है ऑस्ट्रेलिया के। इसी परिवर्तन के तहत 1974 में एशियाई अप्रवासियों को प्रवेश की इजाज़त मिलती है। उन्नीस में टेरा न्यूक्लियस की कानूनी अवैधता की घोषणा होती है और टेरा न्यूक्लियस की इस अवैधता की घोषणा एक बहुत महत्वपूर्ण कदम था, क्योंकि इसने पूरी सोच को बदल दिया। साथ ही उन्नीस में ही ये कानून भी बना जिसके तहत 1770 के पहले की जो ज़मीनें थीं, मूल निवासियों के दावों को मान्यता दी गई उसके पहले की ज़मीनों पर। उन्नीस सौ पंचानवे में आदिवासी और टॉरेस स्ट्रेट आइलैंडर्स बच्चों को उनके परिवारों से अलग किए जाने की जो जांच, उसके लिए जांच आयोग बैठाया जाता है और 1999 में 1820 से 1970 तक के गुम हुए बच्चों से माफ़ीनामे के तौर पर राष्ट्रीय क्षमा याचना दिवस, गुम हुए बच्चों उनके साथ जो अन्याय हुआ है, जिसे अब सुधारा नहीं जा सकता, तो पश्चाताप प्रायश्चित के रूप में वहाँ की सरकार निर्णय लेती है और 1820 से 1970 के बीच में जो ऐसी घटनाएँ हुई हैं उसके लिए राष्ट्रीय क्षमा याचना दिवस अर्थात ए नेशनल सॉरी डे की शुरुआत होती है। नेशनल सॉरी डे 26 मई प्रतिवर्ष। मूल निवासियों का विस्थापन इस अध्याय की समाप्ति ऑस्ट्रेलिया में बदलती हुई लहर के साथ हुआ और इसका प्रारंभ लगभग चालीस हजार वर्ष पूर्व के इतिहास से हुआ था। इस अध्याय को लेते हुए परीक्षा की दृष्टि से कुछ प्रश्न और उनके बहुत संक्षिप्त में उत्तर गाइडलाइन के रूप में, दिशा निर्देश के रूप में अब हम एक के बाद एक रखते हैं। याद रखें कि ये केवल दिशा निर्देश हैं, इसके जो उत्तर हैं, इस पर आपको इन बिंदुओं को लेते हुए आपको दिए हुए प्रश्नों के उत्तर लिखना है। पहला प्रश्न जो यहाँ है, पहला प्रश्न है विस्थापन से क्या तात्पर्य है और मूल निवासियों का विस्थापन किस प्रकार विस्थापन से अलग है। यूरोपीय साम्राज्यवाद और उपनिवेशवाद, इस पर संक्षिप्त में उत्तर लिखें। ये एक प्रश्न है। ये तीनों बिंदुओं को एक प्रश्न में रखने का उद्देश्य केवल ये है कि आप इस अध्याय से जुड़े हुए मूलभूत शब्दों को समझने की कोशिश करें। विस्थापन का क्या अर्थ है, ये प्रारंभ में आपको बताया गया, एक स्थान से दूसरे स्थान जाना। फिर मूल निवासियों का विस्थापन किस प्रकार विस्थापन से कुछ अलग हो जाता है। मूल निवासियों का विस्थापन, उसके तहत कौन-कौन से बिंदु आएँगे, इसे आप लिखेंगे।
विस्थापन की प्रक्रिया के साथ साम्राज्यवाद जुड़ा हुआ है और इसीलिए साम्राज्यवाद और उपनिवेशवाद को इसी अध्याय में प्रारंभ में परिभाषित किया गया है। इसका उत्तर लिखते समय हम साम्राज्यवाद की परिभाषा देंगे और ये बताने की कोशिश करेंगे उत्तर लिखते हुए कि साम्राज्यवाद और उपनिवेशवाद कैसे एक ही सिक्के के दो पहलू हैं। अंतिम बिंदु जो इस प्रश्न का है, वह है यूरोपीय साम्राज्यवाद। यूरोपीय साम्राज्यवाद के तहत आपको जो बिंदु छूने हैं, उसकी शुरुआत होती है पहला बिंदु सत्रहवीं सदी से, जब स्पेन और पुर्तगाल के नेतृत्व में इन लोगों का दक्षिण अमेरिका जाना होता है, यहाँ के लोगों का। दूसरा बिंदु, नए यूरोपीय देश इसमें शामिल होते हैं, जिसमें इंग्लैंड, फ्रांस, हॉलैंड आदि हैं। तीसरा बिंदु, कैसे इनका वहाँ जाना उपनिवेशों को जन्म देता है, राजनीतिक सत्ता की स्थापना करता है। चौथा बिंदु, settler, S E double T L E R, settler का अर्थ आपको यहाँ बताना होगा। उसके बाद यूरोपीय साम्राज्यवाद नीति के तहत ये आपको बताना होगा कि अमेरिका के सबसे पहले बाशिंदे कब आए, कौन थे, कहाँ से आए और किस प्रकार उनकी जनसंख्या जलवायु स्थिरता के कारण बढ़ने लगती है। अगला बिंदु जो उसमें होगा कि कैसे पश्चिमी यूरोप के लोग कोलंबस की खोज के बाद नई दुनिया पहुँचते हैं और वहाँ पर उनका स्वागत कैसे होता है। इसी तारतम्य में यूरोपीय साम्राज्यवाद के अंतर्गत ही आपके उत्तर का अंतिम बिंदु होगा कि किस प्रकार ये यूरोपीय अपने साथ सामान ले जाते हैं, उसकी बिक्री करते हैं, उसे वहाँ का सामान खरीदते हैं, बिक्री तो नहीं करते, सामान ले जाते हैं, उसे उपहार के रूप में देते हैं और वहाँ से सामान लाकर अपने देश में बेचते हैं। क्योंकि यहीं से उस प्रक्रिया की नींव शुरू होती है जिसे साम्राज्यवाद कहते हैं। और यूरोपीय साम्राज्यवाद से तात्पर्य यहीं तक है। प्रश्न दो, नई दुनिया के मूल बाशिंदों के लिए अंग्रेज़ी में प्रयुक्त शब्दों को लिखें। नई दुनिया के मूल बाशिंदों के लिए अंग्रेज़ी में प्रयुक्त शब्द लिखें। इसके तहत आपको जो कुछ शब्द हमने बताए थे, जिसमें एक है अबॉरिजिन, उसके बाद अमेरिकन इंडियन, फिर first nation people, indigenous people, native American, red Indian. इसके साथ ही दूसरे शब्द भी ऐसे थे जो वहाँ के भाषा से, स्थानीय भाषा से लिए गए थे। ऐसे चार शब्द बताएँ जो अमेरिका के मूल निवासियों की भाषा से लिए गए और अपनी विभिन्न चीज़ों के लिए उनका उपयोग किया जाने लगा, जिसका एक उदाहरण बस यहाँ मैं दे दूँ, डकोटा। ऐसे ही चार पाँच और शब्द थे। अगला प्रश्न, अमेरिका के मूल निवासियों की पारंपरिक धारणाएँ पारंपरिक धारणाएँ क्या थीं जिसका सामना यूरोपियनों ने किया, या किन पारंपरिक धारणाओं से अप्रवासी यूरोपियंस का टकराव हुआ? इसके तहत बिंदुवार उत्तर इस प्रकार होगा। पहला, 18वीं सदी और यूरोप की सभ्यता की धारणा, इसके बारे में आपको बताना होगा। यूरोप की सभ्यता जिसमें साक्षरता, संगठित धर्म और शहरीपन का जिक्र वे करते हैं और उसकी तुलना मूल निवासियों की सभ्यता से, मूल निवासियों की परंपराओं से करते हुए उन्हें असभ्य कहते हैं। इस चर्चा में आपको रूसो और वर्ड्सवर्थ, विलियम विलियम वर्ड्सवर्थ, इसका जिक्र करना होगा। दूसरी धारण, दूसरी धारणा वस्तुओं के प्रति क्या नजरिया था मूल निवासियों का, जिसमें उपहार के प्रति वो क्या सोचते थे, मुनाफे आदि के बारे में क्या विचार था उनका, उनका व्यवहार कैसा था, इस पर आपको लिखना होगा।
तीसरा बिंदु, प्रारंभिक यूरोपीय प्रवासी किस ढंग के थे? व्यापारी थे, समुदायों को बेदखल कर रहे थे, उत्पीड़ित कर रहे थे और मूल निवासियों के साथ इनकी बसाहट, इसका आपको जिक्र करना होगा। इनकी धारणाओं के तहत आपको आगे ये भी बताना होगा कि कैसे इनकी परस्पर धारणाएँ एक दूसरे से कुछ मामलों में टकरा रही थी, टकराव पैदा कर रही थी, और एक और कैसे इनकी धारणाओं ने इनके संबंधों को एक नई दिशा दी। उदाहरण के लिए अमेरिका के लोगों की सहानुभूतिपूर्वक धारणाओं ने यूरोपियनों को प्रेरित किया वहां आने के लिए। अमेरिका के मूल निवासियों के मुनाफा आदि पर आ, मुनाफे आदि से दूर रहने के उनकी सोच ने भी यूरोपियनों को आने के लिए प्रेरित किया। तो ऐसे उदाहरण देते हुए आपको स्पष्ट करना होगा कि इनकी परस्पर धारणाएं क्या थी और क्या समानताएं और क्या विरोध था। अगला प्रश्न, किस प्रकार मूल निवासियों को उनकी अपनी भूमि से बेदखल किया गया, इसका संक्षिप्त में विवरण दें। उत्तर में सबसे पहले आप चर्चा करेंगे अमेरिका में बस्तियों का विस्तार और इस प्रक्रिया में मूल निवासियों की बेदखली में जमीन की कम कीमत और जालसाजी आदि का वर्णन आएगा। जॉर्जिया और चिरोकी कबीले की बेदखली की बात आएगी। अमेरिका के न्यायाधीश का चिरोकी संप्रदाय के पक्ष में दिया हुआ जजमेंट और वहाँ के तत्कालीन राष्ट्रपति द्वारा इसका विरोध, इस पर चर्चा करेंगे। मूल निवासियों की भूमि को लेकर जो भूमि उपयोग को लेकर जो आलोचना और अधिकार के संबंध में कुछ बातें बताई गई थी, उसका जिक्र होगा। और अंत में पश्चिमी अमेरिका के मूल निवासी, पश्चिमी अमेरिका के मूल निवासी और उनके साथ क्या व्यवहार, कैसा व्यवहार रहा, जिसमें नवादा मरुभूमि तक उनको धकेल दिया जाना, ये एक विशेष मुद्दा था। अंत में स्थायी निवास हेतु उन्होंने क्या प्रयास किए यूरोपियनों ने, इस पर एक आप टिप्पणी लिखेंगे। चौथा प्रश्न, गोल्ड रश से आपका क्या तात्पर्य है और उसने कैसे अमेरिका के विकास में अपनी भूमिका निभाई। इसके उत्तर में आप उद्योगों में वृद्धि को लेकर बिंदुवार आपको लिखना होगा। 1840 कैलिफ़ोर्निया, पहला विवरण। उसके बाद यूरोपियनों द्वारा अमेरिका पहुँचना भारी संख्या में। तीसरा, इसके परिणाम क्या हुए, जिसमें रेलवे का निर्माण एक बहुत बड़ा परिणाम था, कनाडा और अमेरिका दोनों जगह। उसके बाद चौथा बिंदु आएगा, औद्योगिकरण के कारण, क्यों औद्योगिकरण वहाँ अचानक प्रारंभ होता है। रेलवे और कृषि में मशीनों का निर्माण, खेतों का विस्तार और जंगली भैंसों का उन्मूलन, और अंत में अठारह जब महाद्वीपीय विस्तार की समाप्ति होती है। महाद्वीपीय विस्तार से तात्पर्य क्या है? जब संयुक्त राज्य अमेरिका अपना पूरी भौगोलिक सीमा उसकी तय हो जाती है। इन बिंदुओं को लेते हुए आपको इस प्रश्न का उत्तर देना। अगला प्रश्न, बदलाव की लहर से क्या तात्पर्य है? बदलाव की लहर से क्या तात्पर्य है? इस बदलाव को बिंदुवार लिखते हुए उसके परिणाम लिखें। अमेरिका के संबंध में बदलाव की लहर की यदि शुरुआत करें तो 1920 पहली घटना, उसके बाद 1928 में जब सर्वेक्षण होता है उसका विवरण आपको करना होगा। 1934 में उस सर्वेक्षण के आधार पर उसके बाद एक कानून बनता है जिसे इंडियन ऑर्गेनाइजेशन रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट कहते हैं। मूल निवासियों को ज़मीन खरीदने का अधिकार मिलता है। फिर 1950-60 के दशक में जो मूल निवासियों के लिए जो विशेष प्रावधान थे उनकी समाप्ति की घोषणा होती है और उन्होंने और उद्देश्य बताया जाता है मूल धारा में लाने का प्रयास। इसके उत्तर के तहत अगला बिंदु है उन्नीस सौ चौवन, जिसमें डिक्लेरेशन ऑफ इंडियन राइट्स मूल निवासियों द्वारा दिया जाता है। 1969 में कनाडा में जो घोषणा होती है उसका आपको ज़िक्र करना है, जिसमें कनाडा की घोषणा होने के बाद मूल निवासियों द्वारा कुछ विरोध होता है, जिसमें अधिका, आदिवासी अधिकारों की मान्यता का समर्थन करते हैं और फिर अंत में उन्नीस सौ बयासी में संवैधानिक धारा के तहत मूल निवासियों के अधिकारों की स्वीकृति होती है। इस प्रकार इतने बिंदुओं में इस बदलती हवा, बदलती लहर का आपसे संबंधित उत्तर आपको देना है। अंतिम प्रश्न है, ऑस्ट्रेलिया के प्रारंभिक इतिहास पर संक्षिप्त पे लिखें और उनके मूल निवासी से संबंधित विवरण दें। ऑस्ट्रेलिया के प्रारंभिक इतिहास पर संक्षिप्त में लिखें और वहाँ के मूल निवासियों पर एक विवरण दें। इस प्रश्न में आपकी, आपके उत्तर की शुरुआत होगी प्रारंभिक मानव यानी चालीस हजार वर्ष पूर्व के एबोरिजिन से, फिर न्यू गिनी का जिक्र आएगा, उसके बाद जो उनके विभिन्न समुदाय थे जिनकी संख्या लगभग 350 से 700 थी उनका जिक्र होगा। साथ ही आपको आइलैंडर्स, टॉरेस स्ट्रेट आइलैंडर्स के बारे में बताना होगा और साथ ही ये कहना होगा कि ये अबोरिजिन्स नहीं हैं। फिर ऑस्ट्रेलिया की आबादी के फैलाव का जिक्र आप जरूर करेंगे इसमें, ऑस्ट्रेलिया की आबादी के फैलाव का जिक्र। और अंत में वहाँ पे यूरोपियों की बसाहट कैसे प्रारंभ होती है इसका जिक्र। इस यूरोपियों की बसाहट में आपको मूल निवासियों का विस्थापन कैसे हुआ और क्यों हुआ, जिसमें आपको बताना होगा कि कैसे भेड़ों और फार्म खानों में, भेड़ों के फार्म और खदानों में इन यहाँ की लोकल पॉपुलेशन का उपयोग शुरू हुआ। गेहूँ की खेती और अंगूर के बाग बड़े-बड़े बनाए गए और मूल निवासियों को इसमें श्रम के लिए लगाया गया। फिर गैर गोरों और गोरों के बीच के जो अंतर है उसकी नीति जब शुरू होती है तब विरोध प्रारंभ होता है। तो यहाँ तक आपका उत्तर इस प्रश्न पर समाप्त हो जाता है। इस प्रकार इस अध्याय के ये कुछ प्रश्न हैं, इसके अलावा और भी हैं लघु प्रश्न, लघु उत्तरीय प्रश्न, लेकिन यदि आपने इन पाँच प्रश्नों को सोच समझकर इसके उत्तर लिखे तो इसके उत्तर लिखने की प्रक्रिया में आप निश्चित रूप से इस अध्याय की अच्छी तरह पुनरावृत्ति कर सकते हैं।